शायद उस दिन वो एक पल उस पर भारी पड़ गया एक पल में बहुत ताकत होती है तुमसे और मुझसे कहीं ज्यादा उसे एक पल में हिम्मत जवाब दे जाती है वो आपको खड़ा भी कर सकती है तो आपको सबसे परे भी ले जा सकती है उस पल के कोई तैयारी नहीं होते और ना ही कोई चेतावनी हाँ कुछ इशारे जरूर होते हैं पर उन्हें समझने के लिए किसी और का होना बहुत जरूरी है गर तुम कभी अकेले हो और ऐसे किसी पल से तुम्हारा सामना हो तो तुरंत मुड़ जाना किसी अपने के पास चले जाना या फिर किसी को अपने पास बुला लेना मदद मांगने में पल भर भी न लगाना अपनी बात बताना, जी भर रो लेना, सब कुछ कर लेना, बस तुम चले मत जाना उस पल के कुछ पहलों से मेरी मुलाकात हुई है और मैंने जाना हैं कि उस पल को कई तरीकों से रोका जा सकता है पर उसके लिए एक समाज लगता है एक पूरा समाज ऐसा समाज जिसमें समझ हो जिसमें सब्र हो सुनने की, जानने की ऐसा समाज जो पहुच में हो ऐसा समाज जो डराए नहीं अपना है जो हालातों से लड़ते हुए इंसान को हारा हुआ ना बताए बड़ी हिम्मत लगती है अकेले उस पल का सामना करने में तो जाहिर से बात है हिम्मत तूट भी सकती है इसलिए तुम अपने अनुमान मत लगाना उस जाने वाली की हकीकत में अपनी कलपना मत मिलाना हाँ हो सके तो खुद को इस काबल बनाना कि समझ पाओ वो इशारे जो जागते रहते हैं कि सुन पाओ वो बातें जो अक्सर छुपाई जाती है कि देख पाओ वो पहलो जो धुंदले से हैं कि कर पाओ कुछ उस एक पल के भारी पढ़ने से पहले।